शक्ति के 48 नियम, Robert Greene, by puku readers.
नियम तेईस, अपनी शक्तियों को केंद्रित करें। विचार, अपनी शक्तियों और ऊर्जा को सबसे मजबूत बिंदु पर केंद्रित करें। बहुत सी खानों को थोड़ा थोड़ा खोदने की कोशिश करने के बजाय एक ही समृद्ध खान को गहराई तक खोदने से ज़्यादा फायदा होता है। केंद्रित प्रयासों की जीत होती है और निखरे हुए प्रयासों की हार होती है। अपनी प्रगति के लिए शक्ति के स्रोतों की तलाश करते समय एक मुख्य संरक्षक खोजें, ऐसी मोटी गाय जो आपके लंबे समय तक दूध देती रहे। सबसे शक्तिशाली बनना ही सबसे अच्छी रणनीति है। पहले तो सामान्य रूप से शक्तिशाली बने, फिर निर्णायक बिंदु पर अपनी शक्तियों को केंद्रित कर रखने से ज़्यादा अच्छा और आसान रणनीतिक नियम दूसरा नहीं है। संक्षेप में पहला सिद्धांत है, पूरी एकाग्रता से काम करें। शक्ति की कुंजी। दुनिया विभाजित है। यह विभाजन महामारी की तरह फैला है। देशों में, राजनीतिक समूहों में, परिवारों में, यहाँ तक कि व्यक्तियों में भी। हम सब पूरी तरह से विभाजित अवस्था में हैं और अपने मस्तिष्क को किसी एक दिशा में स्थिर नहीं रख पाते हैं, क्योंकि हमारा ध्यान हजारों दिशाओं में भटकता रहता है। आधुनिक दुनिया के संघर्ष का स्तर पहले से बहुत ऊंचा है और हमने इसे अपने जीवन में उतार लिया है। समाधान है खुद के भीतर वापस लौटना, अतीत में विचार और कार्य के अधिक एकाग्र रूपों की तरफ वापस लौटना। नेपोलियन जानता था कि अपनी शक्तियों को दुश्मन से दुश्मन के सबसे कमजोर हिस्से पर केंद्रित करना कितना महत्वपूर्ण है। यही युद्ध के मैदान में उसकी सफलता का रहस्य था। उसकी इच्छा शक्ति और उसका मस्तिष्क दोनों ही इस अवधारणा के अनुरूप ढले हुए थे। एक उद्देश्य के प्रति पूरी तरह समर्पित मानसिकता, एक ही लक्ष्य पर पूरी एकाग्रता। विचलित मनोदशा वाले और कम एकाग्र लोगों के खिलाफ इन गुणों का प्रयोग उसी तरह का प्रभाव डालता, जिस तरह कोई तीर हर बार अपने निशाने पर पहुंचता है और दुश्मन घबरा जाता है। कैसे कैसेनोवा ने जीवन में अपनी सफलता का राज यह बताया था कि उनमें एक लक्ष्य पर केंद्रित रहने की योग्यता थी। वे एकाग्रता से अपने लक्ष्य का तब तक पीछा करते थे जब तक वे उसे हासिल कर लें। जिन महिलाओं को वे पाना चाहते थे वे पूरी तरह से उनके पीछे पड़ जाते थे। इसी वजह से वे इतने मनमोहक लगते थे और सफल होते ही जब कोई महिला कुछ हफ्ते या महीने तक उनके प्रभाव क्षेत्र में रहती थी तो वे किसी दूसरी चीज के बारे में सोचते तक नहीं थे। जब उन्हें वेनिस की एक जेल में बंद कर दिया गया, जहाँ से कोई कैदी पहले कभी नहीं भागा था, तो उन्होंने हर दिन अपने मस्तिष्क को वहाँ से भागने के लक्ष्य पर केंद्रित किया। उन्होंने महीनों तक सुरंग खोदी, लेकिन तभी उनकी कालकोठरी बदल दी गई। उनकी सारी मेहनत बेकार चली गई, लेकिन इससे वे हताश नहीं हुए। वे लगन से अपने लक्ष्य की दिशा में मेहनत करते रहे और अंततः भागने में कामयाब ही हो गए। उन्होंने बाद में लिखा है, मेरा हमेशा यह विश्वास रहा है कि जब कोई इंसान अपने दिमाग में कोई चीज़ ठान लेता है और उसकी योजना पर अमल करने में पूरी तरह से जुट जाता है तो वह अवश्य सफल होता है, चाहे राह में कितनी भी बाधाएँ क्यों न हो। वह इंसान चाहे तो महामंत्री को महामंत्री या पोप भी बन सकता है। शक्ति की दुनिया में आपको लगातार अपने से ज़्यादा शक्तिशाली लोगों की मदद की ज़रूरत होगी। मूर्ख आदमी एक से दूसरे व्यक्ति की तरफ़ भटकता रहता है और यह मानता है कि वह ज़्यादा लोगों से संपर्क करके सफल हो जाएगा। बहरहाल, आप शक्ति के किसी एक अच्छे स्रोत से जुड़ जाएँ तो एकाग्रता के नियम से बहुत सी ऊर्जा बचती है और ज़्यादा शक्ति भी हासिल होती है। वैज्ञानिक निकोला टेस्ला इसी कारण बर्बाद हो गए, क्योंकि उन्होंने किसी एक संरक्षण की संरक्षक की सेवा न करके अपनी स्वतंत्रता बनाई रखी। जब जेपी मॉर्गन ने उनके सामने एक बहुत बढ़िया प्रस्ताव रखा तो उन्होंने उसे ठुकरा दिया। अंततः टेस्ला की स्वतंत्रता का परिणाम यह हुआ कि वे किसी एक संरक्षक पर निर्भर नहीं रह सकते थे, बल्कि उन्हें हमेशा दर्जन भर संरक्षक खोजने पड़ते थे। अपनी ज़िंदगी के आखिरी दौर में उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। एक संरक्षक अपनी वफादारी की सराहना करता है और आपकी सेवाओं पर निर्भर हो जाता है। आगे चलकर मालिक सेवक की सेवा करने लगता है। अंतिम विश्लेषण में शक्ति हमेशा एकाग्रता में निहित होती है। हर संगठन में एक छोटा छोटा समूह ही शक्ति का संचालन करता है और अक्सर वे लोग ऐसे अक्सर वे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास पदनाम नहीं होते हैं। आपको यह पता लगाना चाहिए कि बागडोर किसके हाथ में है, पर्दे के पीछे असली निर्देशक कौन है। रिचलियू सत्रहवीं सदी के शुरुआत में फ्रांस के राजनीतिक परिदृश्य परिदृश्य में तरक्की करना चाहते थे। उन्हें यह पता चला कि महत्वपूर्ण निर्माण सम्राट लुई तेरहवें नहीं बल्कि उनकी मां लेती थी। इसलिए वे लुई तेरहवें की मां के साथ जुड़ गए और दरबारियों की जमात को भेदते हुए सबसे ऊपर पहुँच गए। एक साथ की खुदाई में ही पर्याप्त तेल निकल आएगा। इसके साथ इससे आप ज़िंदगी भर दौलतमंद और शक्तिशाली बन जाएँगे।
जोहानन गेटे ने कहा है, अपनी शक्तियों की बर्बादी करने के बारे में सावधान रहें। अपनी शक्तियों को हमेशा एकाग्र करने की कोशिश करें। जीनियस व्यक्ति जब दूसरों को कुछ करते हैं, करते देखते हैं तो यह सोचने लगते हैं कि वह हर काम कर सकता है, लेकिन बहुत से काम करने, बहुत से काम करने पर बहुत सी गलतियाँ भी होगी जिस पर उसे पश्चाताप होना तय है। तस्वीर, तीर। आप एक तीर से दो निशाने नहीं लगा सकते। अगर आपके विचार भटकते रहेंगे तो आपका निशाना दुश्मन के हृदय पर नहीं लगेगा। मस्तिष्क और तीर को एक बन जाना चाहिए। मानसिक और शारीरिक शक्ति की एकाग्रता से ही आपका तीर निशाने पर लगेगा और शत्रु के हृदय के पार निकल जाएगा। विशेषज्ञ की राय, एकाग्रता के बिखराव से ज़्यादा बहुमूल्य माने, पूर्ण संख्या में नहीं बल्कि गुणवत्ता में होती है। बहुत से काम करने में लगने वाले व्यक्ति कभी औसत से ज़्यादा ऊपर नहीं उठ पाता है। बहुत ज़्यादा रुचियों वाले लोगों का दुर्भाग्य यह होता है कि वे हर मामले में हाथ तो डालते हैं, लेकिन उनकी पकड़ किसी पर नहीं होती है। एकाग्रता से ऊँचा स्थान मिलता है और इसे, इससे इंसान बहुत ऊंचाई पर पहुँच जाता है। नियम चौबीस, आदर्श दरबारी की भूमिका निभाएँ। विचार, आदर्श दरबारी एक ऐसे संसार में प्रगति करता है जहाँ पर हर चीज़ शक्ति और राजनीतिक कौशल के इर्द गिर्द घूमती है। उसने परोक्षता की गलती में महारत हासिल कर ली है। वह चापलूसी करता है, श्रेष्ठ लोगों के सामने झुकता है और बाकियों पर अपनी शक्ति का प्रयोग बहुत ही अप्रत्यक्ष और शालीन अंदाज में करता है। दरबारी बनने के नियम सीखें और उनका इस्तेमाल करें। इसके बाद आप दरबार में कितनी ऊंचाई तक पहुंचेंगे इसकी कोई सीमा नहीं है। दरबार को जानने वाला व्यक्ति अपने हाव भाव, आंखों और चेहरों का स्वामी होता है। वह गंभीर गंभीर और अबूझ होता है। यह बुरी स्थिति में नाटक करता है, अपने दुश्मनों से मुस्कुराकर बात करता है, अपनी चिढ़ को नियंत्रित करता है, अपनी भावनाओं को छिपाता है, अपने मन की बात उजागर नहीं करता है और अपनी भावनाओं के विरुद्ध बोलता तथा काम करता है। विनम्र होने में समझदारी है। इसी तरह असभ्यता मूर्खता है। अनावश्यक असभ्यता से दुश्मन बनाना उतना ही बड़ा पागलपन है जितना कि अपने घर में आग लगाना। विनम्रता एक झूठा सिक्का है जिसमें कंजूसी बरतना मूर्खता है। समझदार आदमी इसकी प्रयोग उदारता से करता है। मोम प्रकृति से कठोर और भंगुर होता है, लेकिन थोड़ी नरमी से उसे न, नरम बनाकर मनचाहा आकार दिया जा सकता है। इसी तरह विनम्र और दोस्ताना बनकर आप लोगों को अपने सांचे में ढाल सकते हैं और उनसे काम निकलवा सकते हैं, भले ही वे स्वभाव से दुष्ट और दुर्भावना रखे रखने वाले हों। विनम्रता इंसान के स्वभाव वही स्वभाव पर वही असर डालती है जो गर, गर्मी मोम पर डालती है।
दरबार की राजनीति के नियम। प्रदर्शन से बचें। इसमें समझदारी नहीं है कि आप अपने बारे में डींगे हाँकते रहते हैं या अपने कामों को बखान करते हैं। आप अपने कर्मों के बारे में जितना ज़्यादा बोलते हैं, लोग उस आपके उद्देश्य के बारे में उतना ही ज़्यादा शक करते हैं। इससे आपके साथी भी आपसे आपसे जलने लगते हैं। इस कारण वे पीठ पीछे आपकी आलोचना करते हैं और आपको नीचा गिराने की कोशिश करते हैं। उदासीनता का अभ्यास करें। कभी भी ज़्यादा मेहनत करते ना दिखें। ऐसा लगना चाहिए कि आपकी प्रतिभा सहजता से प्रभावित हो रही है। ऐसा लगना चाहिए कि आप उस काम को बड़ी आसानी से कर देते हैं। मेहनती व्यक्ति के बजाय प्रतिभाशाली व्यक्ति की छवि बनाएँ। लोगों को इस बात पर हैरानी नहीं होनी चाहिए कि इस काम में इतनी मेहनत क्यों करनी पड़ी, बल्कि इस बात पर हैरानी होनी चाहिए कि आपको इतना बड़ा काम कितनी आसानी से कर दिया। चापलूसी में कंजूसी करें। ऐसा लग सक ऐसा लग सकता है कि आपके ऊपर बैठे लोग चापलूसी के भूखे हैं और उनकी भूख कभी ख़त्म नहीं होती है, लेकिन किसी भी चीज़ के ज़्यादा होने पर उसका मूल्य कम हो जाता है। अप्रत्यक्ष चापलूसी करना सीखें। उदाहरण के लिए, अपने योगदान को कम महत्व दें ताकि आपके बॉस की छवि ज़्यादा अच्छी दिखाई दे। लोगों की नज़रों में रहने की कोशिश करें। यह एक विरोधाभास है। अगर आप दुस्साहसी तरीके से ऐसा नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको सबकी नज़रों में ही रहना है। अगर शासक दरबारियों के झुंड में आपको नहीं पहचान पाता तो आपकी तरक्की की कोई संभावना नहीं है। इस काम में बहुत कला की ज़रूरत होती है। शुरुआत में अक्सर इसका मतलब यह होता है कि आपकी शरीर शासक की नज़रों में के सामने रहे। अपने शारीरिक हुलिये की तरफ ध्यान दें और इसके बाद एक विशिष्ट शैली और छवि बनाने का तरीका खोजें। सामने वाले के हिसाब से अपनी शैली और भाषा बदलें। समानता में छद्म विश्वास एक भयंकर गलती है। यह सोचना गलत है कि हर व्यक्ति के साथ एक ही तरह से बात और व्यवहार करना चाहिए, चाहे उसका पद कोई भी हो। यह सोचना तो और भी गलत है कि ऐसा करके आप सभ्य के नियमों को पालन करते हैं। आपके नीचे के लोग यह मानेंगे कि ऐसा करते समय आप अपने स्तर से नीचे उतर रहे हैं और उनका यह सोचना सही है। यही नहीं, आपके ऊपर के लोगों को यह बात बुरी लगेगी, हालाँकि हो सकता है वे ऐसा ना माने। आपको हर व्यक्ति के हिसाब से बोलना चाहिए और अपनी शैली बदलने का अभ्यास करना चाहिए। यह झूठ बोलना नहीं है, यह तो अभिनय है और अभिनय ईश्वर द्वारा प्रदत्त गुण नहीं है। यह तो एक ऐसी कला है जिसे हम इसी दुनिया में सीखते हैं।
बुरी खबर ना सुनाए। राजा बुरी खबर लाने वाले संदेशवाहक को मरवा देता है। यह कहावत पुरानी है, लेकिन इसमें सच्चाई है। आपको यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि बुरी खबर आप नहीं, बल्कि आपका कोई सहकर्मी सुनाए। यह सुनिश्चित करने के लिए आपको संघर्ष करना चाहिए और अगर ज़रूरत पड़े तो झूठ बोलना या धोखा भी देना चाहिए। कभी अपने बॉस के साथ दोस्ती और अंतरंगता न दिखाएँ। बॉस अधीनस्थ को मित्र नहीं बनाना चाहता है, वह तो अधीनस्थ को उसकी जगह पर रखना चाहता है। अंतरंग या दोस्ताना तरीके से उससे पेश न आए। ऐसा ना जताए कि आप उसके दोस्त बन गए हैं, यह काम उसे करने दें। अपने से ऊपर बैठे लोगों की प्रत्यक्ष बुराई ना करें। यह बात स्पष्ट है, लेकिन कई बार ऐसे मौके आते हैं जब आप किसी की, किसी तरह की आलोचना ज़रूरी होती है। उस दौरान चुप रहने या कोई सलाह न देने के दूसरे तरह के जोखिम उत्पन्न होते हैं। बहरहाल आपको अपनी सलाह या आलोचना अप्रत्यक्ष तरीके से और यथासंभव विनम्रता से देना चाहिए। अपने से ऊपर बैठे लोगों से एहसान मांगने में किफ़ायत बरतें। मालिक को सबसे ज़्यादा बुरा तब इस बात से लगता है कि वह किसी के आग्रह को अस्वीकार कर दे। इससे अपराध बोध और द्वेष उत्पन्न होता है। कम एहसान मांगे और कब रुकना है यह जान लें। सबसे महत्वपूर्ण बात, किसी दूसरे व्यक्ति के लिए एहसान न मांगे, कम से कम किसी मित्र के लिए तो हरगिज न मांगे। कभी भी हुलिये या रुचि के बारे में मज़ाक ना बनाएँ। चुलबुला वाकचातुर्य और हास्यपूर्ण स्वभाव अच्छे दरबारी के अनिवार्य गुण हैं और ऐसे समय आते हैं जब हँसी मज़ाक अच्छा और मनोरंजक होता है, लेकिन हुलिये या रुचि के बारे में किसी भी तरह से मज़ाक से बचें, क्योंकि ये दोनों क्षेत्र बहुत ही संवेदनशील है, खास तौर पर आपसे ऊपर बैठे लोगों के लिए। दरबार के आलोचक ना बने। दूसरों के अच्छे काम की तारीफ़ करें। अगर आप लगातार अपने समक्ष, समकक्षों या अधीनस्थों की बुराई करते रहेंगे तो उसे आलोचना का कुछ हिस्सा आपको भी, आपसे भी चिपक रह जाएगा और आप जहाँ भी जाएँगे वह आपके ऊपर एक बुरे बादल की तरह मंडराता रहेगा। लोग आपकी हर नई आलोचनात्मक टिप्पणी पर कम कसमसाने लगेंगे, चिढ़ जाएँगे। दूसरों की उपलब्धियों की छुटपुट प्रशंसा करके आप विरोधाभासी रूप से अपनी उपलब्धियों की तरफ़ ध्यान आकर्षित करते हैं। खुद को देखते रहें। दर्पण एक चमत्कारी आविष्कार है। यह ना हो तो आपके, आपसे सौंदर्य और सजावट के खिलाफ कई बड़े अपराध हो सकते हैं। आपको अपने कामों के लिए भी एक दर्पण की ज़रूरत होती है। कई बार तो इसका मतलब दूसरों से अपने बारे में राय लेना है, लेकिन यह सबसे विश्वसनीय तरीका नहीं है। आपको अपना दर्पण खुद होना चाहिए और अपने मस्तिष्क को खुद को उसी तरह देखने का प्रशिक्षण देना चाहिए जिस तरह दूसरे लोग देखते हैं। क्या आप बहुत ज़्यादा चाटुकारिता से काम कर रहे हैं? क्या आप खुद काम करने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं? अगर आप खुद को देखते रहेंगे तो आप गलतियों के पहाड़ से बच जाएँगे। अपनी भावनाओं में स्वामी बने। किसी महान अभिनेता की तरह आपको मौके के हिसाब से सही समय पर रोना और हंसना सीखना चाहिए। आपको अपने गुस्से और कुंठा को छिपाना तो आना ही चाहिए, अपनी संतुष्टि और सहमति को छिपाना भी आना चाहिए। आपको अपने चेहरे के भावों का स्वामी होना चाहिए। समय के साथ चलें। अतीत की हल्की सी झलक लोगों को आकर्षित कर सकती है, बशर्ते आप कम से कम 20 साल पहले का समय चुनें। 10 साल पहले के फैशन के कपड़े पहनना हास्यास्पद हो सकता है, जब तक कि आप दरबार के मसखरे न बनना चाहें। आपकी मनोदशा और चिंतन समय के साथ साथ चलना चाहिए, भले ही समय आपकी संवेद संवेदनाओं के अनुरूप न हो। बहरहाल अगर आप बहुत से ज़्यादा बहरहाल अगर आप बहुत ज़्यादा आगे की सोचेंगे तो कोई भी आपको नहीं समझ पाएगा। आनंद का स्रोत बने। यह बेहद महत्वपूर्ण है। मानवीय स्वभाव का यह नियम यह बेहद महत्वपूर्ण है। मानवीय स्वभाव का यह स्पष्ट नियम है कि हम अप्रिय और बुरी चीज़ों से दूर भागते हैं, जबकि आकर्षण और आनंद की तरफ उसी तरह खिंचे चले जाते हैं जिस तरह पतंगे दिए की लौ की तरफ खिंचे चले जाते हैं। इसकी भी अलग अलग सीमा होती है। हर व्यक्ति प्रिय नहीं बन सकता है क्योंकि सबको आकर्षण और हाजिर जवाबी का वरदान नहीं मिलता है। लेकिन हम सब अपने अप्रिय गुणों को नियंत्रित कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर उसे छिपा भी सकते हैं।